दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सात ऐसे गवर्नमेंट स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार demerger एंड dividend अनाउंस किया है। एंड दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं सात गवर्नमेंट स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से सात गवर्नमेंट स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार demerger एंड dividend अनाउंस किया है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है S B I cards limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस seven hundred and seventeen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया two point five zero rupees per stock के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। ये वेदांता ग्रुप की एक सब्सिडरी कंपनी है एंड कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस three hundred and eleven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया है ट्वेंटी सिक्स रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो भी सेम डे की होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। ये एक गवर्नमेंट कंपनी है। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस one hundred and thirty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे demerger अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से एंड कंपनी यहाँ पे जिस कंपनी को demerge करने जा रही है वो अलग से लिस्ट होगी shipping corporation of India land and asset के नाम से। तो अगर आपके पास में शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली जैसे ही यहाँ पे shipping corporation of India land and asset एक सेपरेट कंपनी लिस्ट होगी स्टॉक मार्केट के ऊपर में, तो उसका भी आपको एक स्टॉक मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पे जिसकी जो demerger की एक्स डेट होने वाली है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च की होने वाली है। तो यहाँ पे अगर आपको दूसरी कंपनी में भी स्टॉक्स चाहिए और अपने स्टॉक्स को demerger के लिए एलिजिबल रखना है तो आपको अपने स्टॉक्स को थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। आइए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है power finance corporation limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस one hundred and fifty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को। पर्पस यहाँ पे रहने वाला है इंटर्म dividend को लेके एंड कंपनी ने dividend देने की रिकॉर्ड डेट ऑलरेडी अनाउंस कर दी है, वो होने वाली है फर्स्ट ऑफ अप्रैल की। अब देखना यह है कि कंपनी ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को किस वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस करती है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 93 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया zero point six zero rupees per stock के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है steel authority of India limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 85 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो भी सेम डे की होने वाली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च की। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है हुडको लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 45 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया zero point seven five rupees per stock के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी सेकंड ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को या फिर और किसी भी स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन स्टॉक्स को उनकी रिकॉर्ड डेट्स या फिर एक्स डेट से पहले पहले परचेस करना होगा।
एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही सात गवर्नमेंट स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend एंड demerger अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.